नमस्कार, कक्षा नाइन्थ में आने वाले सभी स्ट्रेंट्स का आरपी व्यास क्लासेज में हार्दिक स्वागत है आप नौमी कक्षा में आये हैं, अब ये जो नौमी कक्षा है ये आधार भूद है आगे के लिए आप बड़े कक्षा में आगए हैं और आपको बहुत ध्यान से हर चीज़ को पढ़ना चाहिए मैं आपके गनित विशे के अंतरगत पाटिगरम कराऊंगा पूरा और गनित विशे में जो पहला अध्याय है कक्षा नाइंत में वो है नंबर सिस्टम याने की संख्या पद्धति और संख्या पद्धति में सबसे पहले हम चर्चा करेंगे संख्या रिखा की, संख्या रिखा याने की नंबर लाइन अब नमबर लाइन किसे कहते हैं आप छोटी काक्षाव पढ़ चुके हैं अगर हम एक सिधी रिका खीज़ दें और इनमें समान अंत्राल पर समान दूरी पर अंक प्रदर्शित करें जैसे बीच में कहीं हमने शून लिख दिया फिर समान दूरी पर एक, दो, तीन, चार लेकि आगए अनन्द तक इदर माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन से लेकिए माइनस अनन्द तक तो ये हमने संख्या रिका को प्रदर्शित कर दिया देखे एक इसमें टर्म आ रही है अनन्द इन्फाइनाइट जैसे आर्ट होता न एट इसको आप गुमा दो तो ये बन जाएगा अनन्द आपको लिखने का तरीका बता रहा हूं ठीक है ये ऐसे लिखाते हैं कि ये कहलाएगा अनन्द अनन्द का मतलब जिसका कोई अन्द न हो तो हम संख्या रिखा पर अनन्द संख्या लिख सकते हैं जीरो एक दो तीन से लिखे कितने भी इधर माइनस एक माइनस दो माइनस तीन से लिखे कितने भी इसका मतलब यही हम एक और दो के बीच में भी अनन्द संख्या लिख सकत अभी तो मैंने आपको केवल कुछ मुख्य मुख्य संख्य बताईएं तो हम यह कहते हैं इसको संख्या रेखा अब हम कुछ विशेश प्रकार की संख्याओं का संग्रह देखते हैं किस प्रकार का होता है जो पहला संग्रह है collection जो है मैंने क्या किया कि एक, दो, तीन, चार इस फ़कार से ना वन, टो, त्री, फॉर इस फ़कार कि संक्यों को मैंने collect कर लिया अब ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे क्या है देखिए अपन कभी भी कोई गिंती करते हैं ना तो इनको काम में लेते हैं जैसे आपके पास में मालिज ये दस पहन है और कोई आप से कहा है बताओ, तो हमारे बसकित पहन है गिंके बताओ, आप क्या करोगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ऐसे बलोगे ना ऐसे बलोगे ना कभी गिंती शुरू से होती है, जिरू से, गिंती कभी भी जिरू से शुरू नहीं होती है गिंती हमेशा एक से सुरू होती है तो वो सब संख्या है, जो गिंती करने के काम में आती है The numbers which are used for counting are called as natural numbers इनको कहते हैं प्राक्रत संख्या है, याने के natural numbers और इन नेचुरल नमबर का अगर हम collection कर ले हैं संग्रा कर ले हैं तो उसको हम capital N से प्रदर्शित करते हैं We represent all natural numbers by a capital letter N दूसरा जो संग्रा हम करते हैं वो है जिसमें हमने ये जो पहले था ना 1, 2, 3, 4, 5, up to infinite इसमें 0 को और जोड़ दिया ये संख्या कहलाती है पूर संख्या है याने की whole numbers, whole numbers में 0 सामिल हो गया 0, 1, 2, 3, 4, up to infinite लेकिन दियान रे अभी इसमें minus सामिल नहीं हुआ है केबल या तो 0 या positive और इन संख्याओं का अगर हम एक संग्रा कर ले हैं collection कर ले हैं तो उस collection को बोलते हैं capital W इसे कहते हैं whole numbers का collection बाद में जब आप बड़े कक्षा हम आएंगे तो हम इस संग्रा को नाम देंगे समुच्य, set अभी आपके संग्रा को नाम देंगे समुच्य, set अभी आपके समुच्य पार्टिक्रम में नहीं है इसमें minus 1, minus 2, minus 3 भी हमने शामिल कर लिए, यह जो नया संग्रा हुआ, जिसमें negative numbers याने की इरणातबक संग्रा है, whole माइनस 3, minus 5 इस पकार आएंगे इसके अंदर, जैसे minus 3.4, minus 5.2 इस पकार आएंगे नहीं आएंगे, लेकिर आएगी पूरी उरुरु संग्रा, इसके अगर मैं पूरांक की संदी विच्छेत करूं तो पूर प्लस अंक, पूरांक इनको कहते हैं, इंग्रिस में integers, और इतनी जो हमने बताई आपको संख्या हैं, इनका अगर मैं collection कर लो, उस collection को नाम देते हैं, capital Z, so Z is called as collection of all integers, अब एक विश्यस प्रकार का संग्रा हम करना जा परिमे संख्या हैं, याने की rational numbers, क्या होता ये, ये दो पूरांकों का अनुपात होता है, लेकिन जिसमें हर सुन्य नहीं होना चाहिए, any rational number may be represented by the ratio, P upon Q, ये पी स्टो Q, पी और क्यों का अनुपात है, जहां P और क्यों क्या है, integers हैं, पूरांक है, परंतु Q 0 नहीं है, any rational number may be represented by P upon Q, P is numerator and Q is denominator, P and Q both are integers, but Q is not equal to 0, ध्यान से देखेगा, 0 integer माता है, मैंने का था ना आपको 0, कि देखेगे 0 integer माता है, लेकिन हम जब बात करते हैं, rational number की, तो P upon Q में Q 0 नहीं होना चाहिए, जैसे कि मैंने कहा दिया, मालिजे 2 by 3, 4 by 5, minus 10 by 3, कितने में लिसकते हैं, मैं किसे को मैंने 5 बटा 7 कर दिया, 12 बटा 15 कर दिया, ये सारे क्या है, परमे संक्या, याने कि rational numbers, इस rational number का जो collection है, परमे संक्याओं का जो collection है, संग रहा है, उसको हम capital Q से परदर्शित करते हैं, तो capital Q represents a collection of all rational numbers, अब जब हमने इतनी सारी बाते पढ़ी, तो एक प्रशने करते हैं, एक बात आप दियान से देखिएगा, मैं जब आपको पढ़ाओंगा, तो बहुत ही basically पढ़ाओंगा, बिलकुल बाते करता हुआ, गप्पे मारता हुआ, अचमिजा करता हुआ, और पढ बढ़ते अपन किताब के प्रशने भी कर लेंगे, और अगर ध्यान से आप मेरा पुरा वीडियो देखोगे, और मिरे को सुनोगे, तो सारे मुश्किल प्रशनों को मैं हल करूँगा, और मेरे हल करने का तरीगा क्या होगा, कि आसान प्रशने पहले होंगे, कटिन प्रशन बाद में होंगे, और जो जो अपनों पढ़ते जाएंगे ना, मैं साथ साथ में कॉस्षन करता जाऊँगा, तो एक कॉस्षन बनता है, ट्रू फाल्स का, यानि कि सत्य या असत्य, आप जानते हैं कि मैं अगर कौँछ चीज ट्रू है, तो इसको कूँँगा ट्रू, और फ आपके एक्जाम्बल से हैं, कुछ कॉस्षन थे, उनको देखते हैं, मैंने पूरा एक सैट बना लिया, देखिए, मैं कुल छे प्रशन करूँगा इसके अंदर, पहला, आपको कुछ कथन दिये हैं, यानि कि स्टेट्मेंट्स दिये हैं, और आपको ये तय करना है कि जो थाइ या सैट्व हैं अगर वह कंथन सत्य हुआ तो में टी लिख दूँगा और आस्ट्य हुआ मैं एफ लिक दूँगा, देख करना है कि एवरे होल नंबर इसे नाच रिशन हैं, या कथन या कंथन है एक नहीं है प्र नाख्रल नाच्रल लंबर आऊ नहीं है इसक 먹ल यह वहगया फॉल्स क्योंकि जीरो जै वह ओन संग्या तो है लेकिन प्राकर संग्या नहीं है यह प्रतीक पूरर्ण करणथ है यह हो गया फॉल्स गलत, असत्य, दूसरा देखिए, every integer is a rational number, प्रतिक पूरांग एक परमे संख्या है, ये सत्य है, देखिए जैसे माली जी मैंने पूरांग लिया 5, तो क्या मैं इसको 5 बटा एक नहीं कह सकता हूँ, और दोनों देखिए, पूरांग के नीचे 0 नहीं है, क्या मैं 0 है, क्या इस जीरो भी पूरांग है, चार भी पूरांग है, नीचे 4 जीरो नहीं है, तो 0 भी परमे संख्या हो गई, और जैसे मैंने क्या का, इसने प्रतिक पूरांग एक परमे संख्या है, तो मैंने दनात्मक पूरांग ले लिया, 0 ले लिया, अब चलो मैंने माइनस 8 कह दिया, ये न यह जो statement यह true है तो मैं कहूंगा यह true है it is true तीसरा every rational number is an integer प्रत्येक परमे संख्या एक पूरांग है प्रत्येक परमे संख्या एक पूरांग है यह तो गलत है definitely गलत है यह false है क्यों यह बताईए क्या 4 बटा 5 एक परमे संख्या यहने कि रेसल नमबर नहीं गया यह रेसल नमबर है क्योंकि 4 भी इंटेजर है 5 भी इंटेजर है 5 जिरू नहीं है पर 4 बटा 5 जो है वो पूरांग नहीं है it is not an integer परमे संख्या तो है यह लेकिन पूरांग नहीं है इसलिए हमारा गलत हो गया हम कहेंगे false याने कि प्रत्यक परमे संख्या एक पूरांग है यह जो कथन है कि गलत है हाँ अगर वो कहता कि उल्टा कहता है अगर प्रत्यक पूरांग एक परमे संख्या है तो हो सही होता जैसे यह था ना दूसरा यह वाला अब चौसा देखेगा चौसा क्या कह रहा है इसमें चौसा कह रहा है कि every natural number is a whole number every natural number is a whole number प्रत्यक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या है हर प्राकृत संख्या है देखेए एक दो तीन चार पांच छेष्ष्च आठी शब नेच्रल नमर से है और आप देखेंगे यह whole numbers में भी आता है देखिए मैं बताथा ने कॉछ से नहीं सा रही है यह रहा प्राकर संख्या नहीं RA क्या था इसके अंदर 1234 एक फूंट्विनिटी और होल नंबर है की नहीं है लोगने क्या था हमारा 0,12,34 यह आगे ने 1,23,4 हाँ इसका उल्टा गलत है यह साही है प्रत्येक प्राकर संक्या एक फून संक्या है अगर मैं कहता है क्या प्रत्येक प्राकर संक्या प्राकर संक्या है वो गलत होता क्योंकि फून संक्या जिरो होती पर जिरो प्राकर नहीं होती है जिरो is the whole number but it is not natural पर यह सही है, it is true every natural number is a whole number प्रत्येक प्राकर संख्या एक पूर्ण संख्या है बिलकुल सही है अगला देखेगा एवरी इंटेजर इस ए कौल नम्बर ये गरत है ये फाल्स है और इंटेजर में तो मैनस भी आते हैं ना जैसे माइनस 4, माइनस 5, but these are not whole numbers, देखे, whole number में 0, 1, 2, 3, 4 आते हैं, मैं बार बार ये कहा चुका हूँ, ये है whole numbers, इसमें क्या आते है whole numbers के अंदर, 0, 1, 2, 3, 4, इसमें नेगटिव आ रहे हैं किया, नहीं आ रहे हैं, तो ये गलत हो गया, क्या कहा है, Every integer is a whole number, इंटेजर तो निगीटिव हो सकता है फोल नोबर को भी निगीटिव होता नहीं है last every rational number is a whole number every rational number is a whole number प्रत्य एक परमे संख्या एक पून संख्या है यह भी false है यह बताईए 7 भाता 9 7 upon 9 क्या यह 7 नो दोनों इंटेजर नहीं है दोनों इंटेजर हैं, नो जिरो भी नहीं है, ये क्या हो गई? ये हो गई रिस्टर लंबर, बट इज नोट ए होल नमबर, क्यों होल नमबर के अंदर ऐसा नहीं होता है, होल नमबर में तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, बगर आते हैं, इस तरह से मैंने आपको आज क्या-क्या बताए मैंने आपको चार प्रकार की संख्या बताई, चार प्रकार की, कैसी? पहले तो प्राकर संख्या याने की नेचरल लंबर, फिर मैंने बताई आपको पूर संख्या याने की होल नमबर, फिर मैंने बताई पूरांग संख्या याने की इंटेजर, फिर मैंने बताई परमे तो आपको कैसा लगा है, आध याज ये पहला दिन पहला लेक्चर और अगर आपको मेरा लेक्चर पसंदाया हो, अगर मेरा ये वीडियो पसंदाया हो, तो आप इसको जरूर लाइक करें और ज़्यादा ज़्यादा बच्चों के बीच में इसको फैला हैं यह किना इसको शेयर करें और अगर आपने मेरे इस चैनल यूट्यूब चैनल आर पी व्यास क्लासे इसको सब्सक्राइब ने किया है तो तुरह अभी कभी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यह पहला लेक्चर है और मैं वादा करता हूँ कि पूरी वर्ष के अंदर बहुत जल्दी आपको नौमी कख्षा के अंदर फुल माक्ष अगर लाने है तो आपको मेरे वीडियो देखने चाहिए बहुत जल्दी मैं अपना कॉर्स पुरा कर दूँगा इस ओल्दी वर अवर अवर इस वीडियो थैंक यू